हेलो दोस्तों, नमस्ते। मैं अपने चैनल पे आप सबका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, हँसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पॉजिटिव रहिए, पॉजिटिव सोचिए, पॉजिटिव रहेंगे सफलता अवश्य मिलेगी। आप सब स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और लाइफ में आगे बढ़ते रहिए। डियर, अभी का जो वीडियो है ये है आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी करेंट एनर्जी। बट यहाँ जो वीडियो लेकर आई हूँ वो है आपके पार्टनर के जो थॉट्स हैं, उनके विचार हैं, जो उनका ईगो है और थर्ड पार्टी। कहीं ना कहीं अगर आपसे उन्होंने दूरियाँ बनाई है तो किस कारण बनाई है, थर्ड पार्टी को लेकर या फिर अपना गुस्सा, ईगो, जो स्टबर्न नेचर है उसके वजह से। तो चलिए मैं यहाँ देखना चाहूँगी कि आखिरकार उन्होंने आपसे दूरियाँ क्यों बनाई, अपने गुस्से के कारण या थर्ड पार्टी के कारण। तो चलिए यहाँ मैं देखती हूँ। पहले आप लोग को बहुत दिन हो गया, ठीक है, देख लीजिए। मेरे व्यूअर्स को बोल रहे थे हीलिंग मैम नहीं आप हीलिंग दे रहे हो, तो चलिए पॉजिटिव हो जाइए। सॉरी, फिर से देखती हूँ। डियर, बगल से बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, इसीलिए मैं थोड़ा ठीक से नहीं कर पा रही हूँ। बहुत आवाज़ें आ रही है, प्लीज़ आप इग्नोर कीजिएगा। वो तो अभी काम खत्म होने वाला नहीं है, काफ़ी टाइम लगने वाला है, इसलिए आवाज़ हमेशा आती रहती है, उसके लिए सॉरी, लेकिन माइंड मत कीजिए, कोई बात नहीं, सबकी अपनी अपनी पर्सनल लाइफ है, कोई क्या कर रहा है नहीं कर रहा है, हम सबको क्या मतलब है किसी से। तो चलिए यहाँ मैं देखती हूँ, ठीक है। तो चलिए पॉजिटिव हो जाइए। आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स जानने की कोशिश करती हूँ। एंजल्स गाइड कीजिए, डिवाइन गाइड कीजिए, ऑल आर के एंजल्स गाइड कीजिए, दिव्य शक्ति गाइड कीजिए, एंजल्स ऑल आर के एंजल्स गाइड कीजिए, दिव्य शक्ति गाइड कीजिएगा, कृष्ण गोविंद गाइड कीजिएगा। आप लोग को दिख रहा है बाबू? हाँ, चलिए। हम्म, देखिए डियर, प्लानिंग तो दोनों की, मुझे थर्ड पार्टी की भी और आपके पार्टनर की भी लगी है, ठीक है। आपसे डिस्टेंस मेंटेन करने में कुछ इन्होंने भी की है, कुछ इनका ईगो भी किया है, कुछ थर्ड पार्टी ने भी किया है, ठीक है, कुछ थर्ड पार्टी ने भी किया है। और आप दोनों में जो भी सेपरेशन हुआ है, नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन है और या कांटेक्ट भी हो रहा है, लेकिन अगर ये आप डिस्टेंस मेंटेन किया आपके पर्सन ने, तो इनका ईगो, इनका गुस्सा भी है और थर्ड पार्टी भी है डियर, ठीक है। आपके पर्सन अभी इस वक्त देखा जाए डियर तो ये पर्सन कुछ ऐसे सिचुएशन में है जहाँ ये खुद को फंसा हुआ फील कर रहे हैं, ठीक है, जहाँ से वो चाह कर भी नहीं निकल पा रहे हैं, ठीक है। ये पर्सन कुछ ना कुछ इनके लाइफ में कुछ ऐसे सिचुएशन है जहाँ से ये चाह कर नहीं निकल पा रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये कहना चाहते हैं प्यार कल भी था, आज भी है और प्यार हमेशा रहेगा। शायद ये पर्सन आपसे नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में भी हैं और ये बात एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन इस पर्सन के अंदर एक डर है, एक फियर जरूर है डियर, ठीक है, एक डर है इनके अंदर। ये बात तो सच है कि इन दूरियों ने उनको बहुत कुछ समझा दिया है, ठीक है, और इस डिस्टेंस ने आप दोनों से जब से दूरियाँ हुई है तो ये, ये पर्सन खुद को भी समझे हैं और समय को भी समझे हैं और आपको भी समझे। कम से कम ये अब समझ रहे हैं इन दूरियों के बाद आपके रिश्ते को, आपके प्यार को, आपको, ठीक है, ये सोच रहे हैं। लेकिन इनके अंदर एक फियर है डियर, ठीक है। ये बात तो सच है कि दूरियों ने इन्हें बहुत कुछ सिखा दिए हैं और सीख भी रहे हैं, ये फील कर रहे हैं डियर, इस वक्त ये पर्सन फील कर रहे हैं उनके। लेकिन इनके अंदर एक बात और भी है डियर, इन्हें अंदर ही अंदर एक घुटन सी है कि इन्होंने जिसके साथ थर्ड पार्टी हो, पेरेंट्स हो, फैमिली हो, आपके लाइफ में जो भी थर्ड पार्टी हो आपके पर्सन के, इन्होंने जिस पर विश्वास किया उन्होंने विश्वासघात किया है इनके साथ, ठीक है। और ये देख भी रहे हैं, फील भी कर रहे हैं, ठीक है, और अपने सच्चे प्यार को भी समझ रहे हैं। शायद ये आपसे एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, ठीक है डियर। लेकिन हाँ, ये तो बात सही है कि प्रॉब्लम्स तो अभी भी है, ठीक है, प्रॉब्लम्स अभी भी है और इसमें थर्ड पार्टी ने फायदा उठाया है डियर, ठीक है। थर्ड पार्टी ने आप दोनों के खिलाफ कुछ ना कुछ साजिश की है आप दोनों को अलग करने का। अगर आप लोग ऑफिस में भी हो वहां भी हो सकते हैं, जहां आप लोग काम करते हो वहां भी कुछ लोग हैं, लेकिन थर्ड पार्टी है, यहाँ थर्ड पार्टी ने अपना फायदा उठाया। अगर आप दोनों में फाइटिंग हुई, सबसे ज्यादा मजा और मस्ती जो किया है, जो आपके रिश्ते को तोड़ने में जो खुशी मिली है, ये थर्ड पार्टी है। कोई भी है थर्ड पार्टी, क्योंकि उनकी हाँ, जो भी थर्ड पार्टी उनका हाथ है डियर आप दोनों में। लेकिन इनका ईगो, इनका गुस्सा कहीं ना कहीं फायदा का कारण बना है। इनके गुस्से को और इनको कोई मोटिवेट कर दिया, आपके खिलाफ कोई भी दिमाग में भर दिया, ये तुरंत से एक्सेप्ट कर लेते हैं कि हाँ ऐसा है, क्योंकि उस, उस वक्त वो आपको उसी नजर से देख रहे थे कि आपने ऐसा किया है। तो फायदा कौन उठाया? थर्ड पार्टी। फायदा कौन उठाया? थर्ड पार्टी और गुस्सा, ईगो इनका। लेकिन आज ये क्या फील कर रहे हैं, आज ये क्या फील कर रहे हैं कि इनको कोई चाहने वाला नहीं है, ये अब किसी पे विश्वास नहीं कर सकते। इनका अंतरात्मा ये कह रहा है, क्योंकि इन्होंने भी अब चोट खाई है, इनके लाइफ में प्रॉब्लम्स आई है, ठीक है, ये अब सामना कर रहे हैं डियर, ठीक है। उस सिचुएशन का जो भी इनके साथ हुआ उस वक्त को याद कर इस सिचुएशन में ये सामना कर रहे हैं।
चीटिंग हुई है इनके साथ भी, दर्द इन्हें भी मिला है, ये इस वक्त अनुभव भी कर रहे हैं, लेकिन अभी भी कंफ्यूज्ड है डियर। मैं बोल दूं ये पर्सन अभी भी कंफ्यूज्ड है, लेकिन आपको लेकर ये अभी पॉजिटिव है। लेकिन दर्द और प्यार, दर्द और प्यार में, ईगो में और थर्ड पार्टी में ये फर्क तो पड़ा है डियर। प्यार क्या होता है, दर्द क्या होता है, चीटिंग क्या होता है, थर्ड पार्टी क्या होती है, या फिर कोई इनको मैनिपुलेट भी किया है डियर, ठीक है, इनको कोई मैनिपुलेट भी किया है, इनको टॉर्चर भी किया है, कुछ फाइटिंग भी हुई है, जहां यहाँ, यहाँ पे मुझे दिख रहा है इनका भी दिल टूटा है, लेकिन इन्हें पता है कि कोई ना कोई है इनके लाइफ में जो कोई भी हो सकता है थर्ड पार्टी डियर, जहां इनसे फायदा उठाया गया है। और ये प्रॉब्लम्स में भी आए हैं डियर, अभी भी इनके लाइफ में प्रॉब्लम्स है, प्रॉब्लम्स जा नहीं रही है, ये सामना कर रहे हैं, ठीक है। अब ये समझ रहे हैं कि सच में प्यार क्या होता है, और आपने समझाया था, शायद इन्हें मोटिवेट किया था, कहीं ना कहीं आप मेंटली इनको सपोर्ट भी किए हो, जहां ये पर्सन उस वक्त को ये फील कर रहे हैं, लेकिन इस वक्त आपके लिए पॉजिटिव है, लेकिन इनके लाइफ में स्ट्रगल चल रहा है डियर। आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं, आपके लिए फाइट भी करते हुए नजर आ रहे हैं, और क्या करें या ना करें, ठीक है, ये इनके अंदर भी चल रहा है डियर। इन्हें समझ में नहीं आ रहा कि करूं तो मैं क्या करूं, क्योंकि ऐसी सिचुएशन में ये खुद फंसे हैं, डिस्टेंस इन्होंने भी मेंटेन किया है, ठीक है। अब इनको सजा मिली है, लेकिन हाँ इस वक्त आपकी कदर, आपकी वैल्यू बढ़ी है, और प्यार में, चीटिंग में, थर्ड पार्टी में कहीं ना कहीं ये बहुत ज्यादा इसके बारे में सोच रहे और बैलेंस कर रहे हैं, ये समझ रहे हैं। सबसे बड़ी बात डियर, ये, ये अब समझ रहे हैं, इन्हें भी देखिए सोचकर पछतावा हो रहा है, ठीक है, कि इन्होंने आपके साथ गलती की है, ठीक है, इन्होंने आपके साथ गलती की है, ये इस वक्त सोच रहे हैं, लेकिन आपके लिए पॉजिटिव सोच रहे हैं, लेकिन रिग्रेट है, गिल्ट है, पछतावा है, ये ऐसी एनर्जी है। हाँ, लेकिन बातें आपसे कल भी छुपा रहे थे, आज भी छुपा रहे हैं, ये खुद का मजाक नहीं बनाना चाहते हैं, अपने दिल को नहीं तोड़ना चाहते हैं, ठीक है, इनको ईगो को ठेस पहुंचेगा, इसलिए ये पर्सन कल भी बात छुपा रहे थे और आज भी ये छुपा रहे हैं। ये खुद का मजाक नहीं बनाना चाहते क्योंकि अब बहुत हो चुका ये, लेकिन कोशिश कर रहे हैं, कम से कम ये आपके साथ फ्यूचर अच्छा देख रहे हैं। हाँ, कम से कम ये फ्यूचर अच्छा देख रहे हैं वो आपके साथ, आप उनके लिए स्पेशल हो। देख रहे व्हील ऑफ फॉर्चून की भी एनर्जी मुझे यहाँ दिख रही है, ऐसे देखा जाए तो व्हील ऑफ फॉर्चून की भी एनर्जी दिख रही है। कहीं ना कहीं आप उनके लक, इनको पता है कि फ्यूचर के लिए आप ही परफेक्ट हो, आप ही उनके लिए सबसे ज्यादा परफेक्ट हो, ठीक है। गुस्सा, ईगो का सामना आज भी ये पर्सन कर रहे हैं, स्टबर्न नेचर आज भी है, लेकिन कहीं ना कहीं ये देख रहे हैं, सोच रहे हैं, समझ रहे हैं, कम से कम ये सोचने, मतलब कम से कम ये सोचना चाहते हैं और आपके लिए पॉजिटिव रहना चाहते हैं।
लेकिन यहाँ काम से भी दुनिया बनी हो सकता है आप दोनों अपने लाइफ में बहुत काम में बिजी रहे हो, एक दूसरे को अच्छे से टाइम नहीं दे पा रहे थे, जहाँ थर्ड पार्टी ने अपना फायदा उठाया है। थर्ड पार्टी कोई भी हो, हो सकता है काम की वजह से आप दोनों में गुस्सा हुआ, एक दूसरे को आप साथ नहीं दे रहे थे, एक टाइम नहीं दे रहे थे, इस वजह से भी दूरियाँ आई है। यहाँ आप सिंगल भी हो सकते हो, विडो भी हो सकते हो, या फिर डाइवोर्सी भी हो सकते हो, मेरे व्यूवर्स आप भी हो सकते हो, या फिर आपके पार्टनर। लेकिन फायदा कौन उठाया? थर्ड पार्टी, ठीक है। आपने भी बहुत बर्दाश्त किया है, इस रिश्ते में भी किया है, अपने लाइफ में भी किया है, आपने भी धोखा और चीटिंग खाया है कि देखिए डियर, आपके पार्टनर के अलावा भी आपके पार्ट आपके लाइफ में कोई और था भी, ठीक है, ऐसा भी मुझे दिख रहा है कुछ व्यूवर्स के लिए। लेकिन वहाँ से भी आपको चीटिंग और धोखा ही मिला, जबकि आपने बहुत कुछ दिया, लेकिन उसके बदला सिर्फ आपको दर्द, पेन और अपमान ही मिला है, पेन मिला है बहुत। लेकिन ये जानबूझकर इन्होंने दुनिया नहीं बनाई थी डियर, ठीक है। जो भी सिचुएशन था ये होना था, ठीक है। भले ही आप लोग में जिद आया, एक दूर एक दूसरे से दूरियाँ बढ़ी, तो ये एक सिचुएशन था, ये होना था, ताकि आपके पार्टनर आपकी रिस्पेक्ट करें, आपकी कदर करें और ये वैल्यू करें कि हाँ, आप दोनों के जुदाई के बाद आप लोग एक दूसरे के लिए कितना इम्पोर्टेंट हो। तो ये पर्सन आपकी इम्पोर्टेंट देख रहे हैं, रिस्पेक्ट कर रहे हैं, ठीक है। हाँ, ये बात था कि आपने बहुत उन्हें समझाने की कोशिश की, ये कोई भी बात को समझने की कोशिश नहीं कर रहे थे। स्ट्रगल अभी भी है, स्ट्रगल तब भी था और ये आज भी कर रहे हैं और बहुत सोच रहे हैं, समझ रहे हैं इस रिश्ते को लेकर आगे बढ़ने के लिए, सही रास्ते की तलाश में है और डिसीजन ये लेना तो चाहते हैं, लेकिन ये पर्सन सोच रहे हैं क्योंकि इन्हें भी दर्द और पेन मिला है, इन्हें एहसास हुआ है डियर, ठीक है। इस डिस्टेंस ने, आपकी दूरियों ने कहीं ना कहीं एहसास दिलाया है। तो ये पर्सन का अभी जो मैं थॉट्स देख रही हूँ, कहीं ना कहीं बिल्कुल ये आपके लिए पॉजिटिव है। ये ऐसा नहीं कि आप पर ये गुस्सा उतारे। हाँ, इनके लाइफ में कुछ ऑप्शन है डियर, मैं ये बोलना चाहती हूँ कि इनके लाइफ में ऑप्शन है, ठीक है। देखिए ये व्हील ऑफ फॉर्चून जो बना है, कहीं ना कहीं देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून में एक आपको यहाँ दिखेगा एक खालीपन है, मतलब कुछ और भरना है, मतलब लक एकदम से आपका अभी सपोर्ट नहीं कर रहा बाबू, ठीक है। कि थर्ड पार्टी अभी भी पूरी लाइफ से नहीं गई है, क्योंकि मुझे दिख रहा है कि अभी भी इस साइकिल में कुछ कमी दिख रही है, ठीक है। तो कुछ कर्मा क्लियर होंगे, ठीक है, कुछ कर्मा रिलीज होंगे, कुछ ब्लॉकेज हील होंगे और ये पर्सन आपकी तरफ एक्शन लेंगे, क्योंकि अभी ये टाइम ले रहे हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए आप भी टूटे हो और ये भी टूटे हैं, एक दूसरे को समझ रहे हो, जान रहे हो। कम से कम इस पर्सन को इतना तो अंदर से ये बिलीफ सिस्टम बढ़ा है कि सही में आप कौन थे, थर्ड पार्टी कौन थी और यहाँ पे आपने क्या दिया, थर्ड पार्टी ने क्या दिया, इनके गुस्से ने क्या किया, इनके गुस्से ने इनकी खुशियाँ को छीनी, आपको छीना, इनकी खुद की रिस्पेक्ट को सुन, सुना। ये अंतर आत्मा इनका गिल्ट कह रहा है, गिल्ट है कि हाँ उन्होंने आपके साथ चीट किया। हो सकता है डियर कि आपने इनको हर तरह से, इनकी फैमिली को भी आपने सपोर्ट किया है, ठीक है, इनकी फैमिली को भी आपने सपोर्ट किया है, मुझे ऐसा भी दिख रहा है। फाइनेंशियली भी सपोर्ट किया है, मेंटली भी सपोर्ट किया। हाँ आपने इनकी फैमिली को सपोर्ट किया, इनको सपोर्ट किया है, फाइनेंशियली भी, मेंटली भी, ठीक है। लेकिन उस वक्त ये पर्सन शायद आपकी बात को इग्नोर भी कर रहे थे, ठीक है। कुछ बातें आप इनको समझाने की कोशिश कर रहे थे पास्ट में, लेकिन ये पर्सन कहीं ना कहीं उन बातों को इग्नोर कर रहे थे। इस वक्त यही ये पर्सन सोच रहे हैं, पछतावे की एनर्जी में है कि कैसे क्या करूँ और कैसे ठीक करूँ। लेकिन ये पर्सन को पछतावा, रिग्रेट है डियर, गिल्ट है, लेकिन ये पर्सन बर्दाश्त अभी भी कर रहे हैं, किसी सिचुएशन में कंट्रोल कर रहे हैं, पेशेंस देखिए कंट्रोल कर रहे हैं, पेशेंस रख रहे हैं ये पर्सन। लेकिन आप के लिए बिल्कुल पॉजिटिव है, क्योंकि सबसे बड़ी कि आपके यहाँ रिस्पेक्ट इसलिए बढ़ रही है कि आपने क्या दिया, आपने हर वक्त हर समय इनको कोशिश किया समझाने का, ये मत करो वो मत करो, बहुत कुछ आपने किया, लेकिन इस पर्सन को थोड़ा भी समझ में नहीं आया। ईगो भी था और थर्ड पार्टी भी थी। ईगो, स्टबनपन, झगड़े, फाइटिंग, ये फायदा कौन उठाया? थर्ड पार्टी। थर्ड पार्टी ने फायदा उठाया और आप दोनों में दूरियाँ बनाई। लेकिन बाबू ये सिचुएशन ऐसा था कि ये चीज होना था, ठीक है, ये चीज होना इसलिए था कि आप दोनों को एक दूसरे के लिए फील करना था, समझना था कि आप दोनों एक दूसरे के लिए क्या, क्योंकि मैं देख रही हूँ कि आप तो हील कर रहे हो खुद को, हीलिंग प्रोसेस से गुजर रहे हो और आपको भी दर्द पे निकला, लेकिन अब आप निकलना चाहते हो, खुद पर काम करना चाहते हो, रिस्पेक्ट खुद की भी आप कर रहे हो, सेल्फ हीलिंग कर रहे हो, अर्थ मदर से आप कहीं ना कहीं कनेक्ट कर रहे हो, मेडिटेशन कर रहे हो, खुद को हील कर रहे हो, आपको कहीं ना कहीं से जुड़ाव बढ़ रहा है, या फिर किसी ग्रोथ से या स्पिरिचुअल कनेक्शन से, आपके पार्टनर से भी है, लेकिन अर्थ मदर से कनेक्ट देख रही हूँ, पानी से कनेक्शन आप फील कर रहे हो, मतलब एक हीलिंग प्रोसेस मैं आपकी देख रही हूँ। कहीं ना कहीं आप रिलीज करते हुए नजर आ रहे हो, अपने ऊपर फोकस करते हुए नजर आ रहे हो। लेकिन मैं यहाँ बोल दूं कि देखिए ब्लॉकेज तो अभी भी है बाबू, क्योंकि जो कर्मा मुझे दिखा है व्हील ऑफ फॉर्चून, इसमें अभी भी कमी दिख रही है, मतलब कि अभी भी थोड़ा सा है, थोड़ा सा स्ट्रगल है, थोड़ा सा आपके प्यार में थोड़ा सा स्ट्रगल है बाबू, लेकिन ये पर्सन कोशिश कर रहे हैं, समझ रहे हैं, जान रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात कि इनका ईगो थर्ड पार्टी ने जो फायदा उठाया, जिससे आप दोनों अभी इस वक्त एक दूसरे को फील कर रहे हो, आपकी उनके नजरों में रिस्पेक्ट बढ़ रही है और आप खुद पर फोकस कर रहे हो, अपने करियर पे ग्रोथ कर रहे हो, अपने फाइनेंस पे ग्रोथ कर रहे हो, अपने जॉब पे ग्रोथ कर रहे हो, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ हो रही है, आप सोच रहे हो, समझ रहे हो, गाइडेंस ले रहे हो, गाइडेंस को फॉलो कर रहे हो, कहीं ना कहीं आप बहुत ज्यादा नेचर से कनेक्ट होना चाहते हो, ऐसी फीलिंग्स मुझे आ रही है। तो कहीं ना कहीं ये सब बहुत खूबसूरत एनर्जी आपके लिए है, लेकिन दर्द पेन से आप निकलते हुए नजर आ रहे हो, खुद को हील करते हुए नजर आ रहे हो।
इसी वजह से मुझे लग रहा है ये पर्सन को कहीं ना कहीं अंदर से ये धिक्कार रहे हैं, रिग्रेट हो रहा है, गिल्ट हो रहा है, पछतावा हो रहा है कि उन्होंने क्या खोया है इस गुस्से के वजह से, इस स्टबर्न नेचर के वजह से। लेकिन इन्होंने हमेशा आपकी बात मनवाना चाहिए है, ये हमेशा झुकना नहीं चाहे डियर। लेकिन अब आप अपने ऊपर फोकस कर रहे हो और कहीं ना कहीं ये चीज उनके दिल और दिमाग में उतर रहा है, ये वो फील कर रहे हैं। लेकिन बाबू अभी भी ब्लॉकेज है, है ना, क्योंकि ये कार्मिक, ये कर्मा साइकिल जो है अभी भी खाली है, ठीक है। देखिए एक साइकिल जो एंड होती है अभी भी बाकी, यानी कि कर्मा, कर्मा रिलीज होना बाकी है, ठीक है। और ये पर्सन आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, कदम उठाना चाहते हैं, ठीक है। इन्हें पछतावा तो हो रहा है डियर, अब इन्हें लग रहा है कि मेरे लाइफ में कोई अपना नहीं है, सब चीटर है, सब धोखेबाज हैं, ठीक है। ये इनके मन में हो रहा है। ये सामना अभी भी कर रहे हैं उन लोगों का, अपने ईगो का। ये धीरे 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 कर कर सारे को रिलीज कर रहे हैं और आपकी तरफ एक्शन लेना चाहते हैं, मैरिज आपसे करना चाहते हैं, न्यू स्टार्ट करना चाहते हैं। डियर यहाँ मैं साइन बता देती हूँ, बहुत स्ट्रांग मुझे लिब्रा दिख रहे हैं, कैप्रिकॉन दिख रहे हैं, सेजिटेरियस दिख रहे हैं, टॉरस, लियो बहुत स्ट्रांग दिख रहे हैं, एरिस भी मुझे दिख रहे हैं, ये साइन मुझे दिख रहे हैं डियर। लेटर्स मैं बता देती हूँ, कुछ लेटर्स भी मुझे दिख रहे हैं। टी दिख रहे हैं डियर, टी है, एल है, ओ है, एम है, आर है, पी है, एस, एम, आर बहुत स्ट्रांग दिख रहा है डियर। ये मुझे एनर्जी दिख रही है, आर लेटर्स दिख रहे हैं डियर, ठीक है। और भी हो सकता है क्योंकि एक एनर्जी है डियर, ठीक है। तो ये आपके पार्टनर के थॉट्स थे पास्ट में जो इन्होंने किया आपके साथ। अब है रिग्रेट, गिल्ट और पछतावा, इस रिश्ते की एक नई शुरुआत, आपकी तरफ बढ़ना है। ये अपने ईगो की वजह से आपको खोए हैं, थर्ड पार्टी ने फायदा उठाया, लेकिन अब सबके मुखौटा जो सामने आ रहे हैं, जो पॉलिटिक्स चल रही है आप दोनों के रिश्ते में, ये अब समझ रहे हैं, सोच रहे हैं, समझ रहे हैं। लेकिन ऐसा नहीं बाबू कि आपसे बातें शेयर कर रहे हैं ना, ये अभी भी शेयर नहीं कर रहे हैं, छुपा रहे हैं बातों को, ठीक है, छुपा रहे हैं। क्योंकि देखिए आप खुद को ही हट नहीं करना चाहते, अपने गलती को जहां आपके सामने स्वीकार नहीं करना चाहते। लेकिन हाँ, आपके लिए फीलिंग्स ट्रू है, लव है, रिस्पेक्ट है, आपकी रिगार्ड बढ़ रही है, लेकिन ये सोच रहे हैं, लेकिन ये आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं। जिन्होंने फायदा उठाया है, आप दोनों से दूरी, आप दोनों को दूर किया है, ये सब समझ रहे हैं, ठीक है। लेकिन हाँ, ये आपको लेकर पॉजिटिव हैं, लेकिन अपने लाइफ में ये बहुत उलझे हुए हैं, ठीक है। अपने लाइफ में ये उलझे हुए हैं, लेकिन आपके लिए हंड्रेड परसेंट पॉजिटिव हैं। शायद ये एक्सप्रेस नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन दिल से आपके रिस्पेक्ट, प्यार कर रहे हैं और पूरी उम्र के लिए आपको ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं।
सही समय का और सही रास्ते की तलाश में है। हो सकता है ये प्लानिंग भी कर रहे हैं डियर आपके तरफ ट्रैवल करने का, या ये ट्रैवल भी कर रहे हैं, या फिर ट्रैवल कर कर आपके तरफ बढ़ सकते हैं, या आप, आपके साथ लॉन्ग ड्राइव पे जाना चाहते हैं, ये ऐसा भी सोच रहे हैं डियर। आपको ये मनाना चाहते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात कि इनका दिल, इनका अंतर आत्मा कहीं ना कहीं गिल्ट में है डियर। दुखी है, परेशान है, लेकिन ये मुखौटे को देख रहे हैं जो आप दोनों को दूर किया है, ठीक है। काम के वजह से भी आप दोनों में दूरियां आई है, लेकिन ये धीरे धीरे आपके तरफ अपने इमोशंस को शेयर करना चाहते हैं, ठीक है, एक्सप्रेस करना चाहते हैं, कंट्रोल कर रहे हैं, ईगो पे काम कर रहे हैं, ठीक है, कुछ ब्लॉकेज को हील करना चाहते हैं, लेकिन ये आपके तरफ बढ़ना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं। तो ये थी आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी Current Energy, उनका सिचुएशन क्या है, क्या पास्ट में था, सारा कुछ यहाँ है डियर। ईगो, थर्ड पार्टी क्या थी, क्या है, अभी क्या है, तो मैंने सारा कुछ यहाँ निकाला है। जो आपसे रेजोनेट करता है रखिए, बाकी को जाने दीजिए। बट ये पर्सन आपके लिए बहुत पॉजिटिव है, ट्रू लव है। भले ही ये ईगोइस्टिक इंसान है, बात मनाना चाहते हैं, लेकिन आपके लिए अंतर आत्मा में आपके लिए ट्रू लव है, ठीक है। उन्हें फील हो रहा है आपके लिए, लेकिन ये कंट्रोल कर रहे हैं, सही समय का इंतजार कर रहे हैं। तो आप अपने ऊपर जो फोकस कर रहे हो बस यूं ही करते रहें और लाइफ में आगे बढ़ते रहें, ठीक है डियर। तो ये थी आपके पार्टनर की ट्रू फीलिंग्स, उनकी Current Energy. वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट करें। Thank you so much.